Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. जैसा कि आज आप देख रहे हैं, आज हम फिर अगले क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। हम पढ़ रहे हैं Bsc पार्ट वन है आपका, Bsc 1st year, और ये आपका सेमेस्टर भी कौन सा है, फर्स्ट ईयर सेमेस्टर के लिए हम पढ़ रहे हैं, ठीक है, केमिस्ट्री फंडामेंटल। तो इसमें आज हमारे पास सिक्सटीन क्वेश्चन है। कह रहा है ज्यामितीय समावयवता किसे कहते हैं, ठीक है, ज्योमेट्रिकल आइसोमरिज्म किसे कहते हैं, समझाइए, इसको समझाना है, ठीक है, ज्योमेट्रिकल आइसोमरिज्म को। कह रहा है मैलिक अम्ल तथा फ्यूमेरिक अम्ल की ज्यामितीय समावयवता की विवेचना कीजिए। ये दोनों एसिड दे रखे हैं आपको, ठीक है, इनकी ज्यामितीय समावयवता की विवेचना करनी है और इसके विन्यास पर निर्धार, इसके विन्यास किस प्रकार से आप निर्धारित करेंगे, ठीक है। What is geometrical isomerism, explain, describe the geometrical isomerism found in maleic acid and fumaric acid, how will you ascertain their configuration, ठीक है, इनके विन्यास आप किस तरह से प्राप्त करेंगे। चलिए तो क्वेश्चन के बारे में हम डिस्कस करते हैं। ये <clears throat> maleic अम्ल और फ्यूमेरिक एसिड की ज्यामितीय समावयवता के बारे में हम यहाँ पर पढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करेंगे geometrical isomerism of maleic acid and fumaric acids, तो मैलिक एसिड व फ्यूमेरिक एसिड, ठीक है, दो एसिड यहाँ पर दे रखे हैं आपको, ठीक है, इनकी हमें क्या करना है, ज्यामिति बताना है, ठीक है। तो ज्यामितीय समावयवता के ये दोनों क्या हैं, उदाहरण है, एग्जाम्पल हैं। तो सबसे पहले हम अगर बात करें कि ज्यामितीय समावयवता यानी कि ज्योमेट्रिकल आइसोमरिज्म होती क्या है, तो ज्योमेट्रिकल आइसोमरिज्म की अगर हम बात करें तो ये ज्योमेट्रिकल जो आइसोमरिज्म है ये भी हमारी स्टीरियो आइसोमरिज्म का ही एक रूप है, ठीक है। तो स्टीरियो आइसोमरिज्म का क्या है, एक रूप है, ठीक। तो इसमें अगर हम बात करें जो ज्योमेट्रिकल आइसोमरिज्म हमारी होती है तो इसमें कोई भी मॉलिक्यूल अगर आपको दे रखा है, ठीक है, तो उस मॉलिक्यूल का मॉलिक्यूलर फार्मूला और स्ट्रक्चरल फार्मूला ये दोनों आपके कैसे होंगे, सेम होंगे। कैसे होंगे, सेम होंगे। लेकिन अगर हम बात करें अरेंजमेंट की, अरेंजमेंट कैसा होगा, अरेंजमेंट आपका डिफरेंट होगा। कैसा होगा, अरेंजमेंट आपका डिफरेंट होगा, लेकिन मॉलिक्यूलर फार्मूला और स्ट्रक्चरल फार्मूला ये कैसे होंगे, मॉलिक्यूल्स के सेम होंगे, लेकिन अरेंजमेंट जो होगा उनका स्पेस में वो कैसा होगा, आपका डिफरेंट होगा, ठीक है। तो इसी के इसी को हम क्या कहते हैं, ज्योमेट्रिकल आइसोमरिज्म। चलिए देखते हैं कौन से कंपाउंड इसको शो करते हैं। तो कह रहा है ऐसे यौगिक जिनमें जैसे कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड या कार्बन नाइट्रोजन के बीच में डबल बॉन्ड आदि बंध होते हैं तथा वे भिन्न भिन्न परमाणुओं और मूलकों से जुड़े होते हैं, ठीक है। कार्बन कार्बन के बीच में आपको डबल बॉन्ड मिल सकता है, इसके बाद इससे जो <clears throat> और एटम जुड़े होंगे कार्बन से, ठीक है, वो आपके क्या हो सकते हैं, भिन्न भिन्न हो सकते हैं, ए बी ए बी या ए बी सी डी कोई भी हो सकता है।
जैसे A B C double bond A B, ठीक है, इनके उनके युग्म बंध से जुड़े हुए परमाणुओं का उनके अक्ष एक्सिस के चारों ओर मुक्त घूर्णन प्रतिबंधित हो जाता है। भाई यहाँ पर ये जो डबल बॉन्ड लगा है इसके बाद में जितने भी आपके एटम्स और ग्रुप लगे हुए हैं इनका मुक्त घूर्णन मतलब कार्बन के चारों ओर इसका मुक्त घूर्णन क्या हो जाता है, प्रतिबंधित हो जाता है। क्यों हो जाता है भाई, ये डबल बॉन्ड है कार्बन कार्बन के बीच में, तो ये कार्बन पूरी तरह से रोटेट नहीं हो पाएगा क्योंकि डबल बॉन्ड है, ठीक है। ये अगर ये फिक्स रहेगा और ये एक कार्बन पूरी तरह से रोटेट नहीं हो पाएगा डबल बॉन्ड के कारण, ठीक है। तो इसी तरह से इनका मुक्त घूर्णन कैसा हो जाता है, प्रतिबंधित हो जाता है। इसके फलस्वरूप इन परमाणुओं से जुड़े हुए दो विभिन्न समूह एक दूसरे के सापेक्ष अंतरिक्ष में दो प्रकार से दो प्रकार से स्थिर हो जाते हैं, ठीक है, और दो संरचनाएं आपकी ग्रहण कर लेते हैं। ये जो चारों एटम्स लगे होते हैं ये दो प्रकार से क्या हो जाते हैं, अपने आप स्थिर हो जाते हैं। इन दो संरचनाओं को ज्यामितीय समावयवी क्या कहते हैं, ज्यामितीय समावयवी यानी कि ज्योमेट्रिकल आइसोमर कहते हैं इन दोनों संरचनाओं को। इस घटना को हम क्या कहते हैं, ज्योमेट्रिकल आइसोमरिज्म यानी कि ज्यामितीय समावयवता। ये पूरी घटना हमारी कहलाती है। जैसे देखो यहाँ पे आपको दे रखा है कार्बन कार्बन के बीच में क्या दे रखा है आपको, डबल बॉन्ड, ठीक है, यहाँ डबल बॉन्ड है और एक कार्बन से क्या लगा है आपका ए और बी, दूसरे कार्बन से भी आपका ए और बी लगा हुआ है, ठीक है। ये हमारा क्या है, फर्स्ट स्ट्रक्चर। इसको अगर हम बात करें तो इसको देखो ये कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है, तो फर्स्ट कार्बन से क्या लगा हुआ है आपका ए और बी, दूसरे कार्बन से क्या लगा हुआ है बी और ए, ठीक है। अब यहाँ पर देखो इसको क्या, ये कार्बन क्या हो गया, यहाँ पर ये पहले यहाँ पर एक साइड थे दोनों सेम ग्रुप और एटम्स, लेकिन अब क्या है दोनों जो ग्रुप्स और एटम लगे हैं वो कैसे हैं, दोनों अपोजिट साइड हैं, ठीक है। डबल बॉन्ड के एक तरफ दोनों डिफरेंट हैं और दूसरी तरफ भी दोनों डिफरेंट हैं। पहले में क्या थे, डबल बॉन्ड के एक तरफ दोनों कैसे थे हमारे सेम एटम लगे हुए थे, ठीक। नेक्स्ट, या कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में डबल बॉन्ड हो सकता है, ठीक है, तो नाइट्रोजन से केवल एक ही एटम जुड़ा रहेगा और इधर कार्बन से आपके दो एटम ए और बी जुड़े हैं, ठीक। या ये क्या हो सकता है, ये इधर हो सकता है एक बार, ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड, तो दूसरी बार किधर हो जाएगा आपका राइट हैंड साइड। ये कंडीशन इसमें पॉसिबल है। तो इसी का ये जो जिस तरह से अपने आप को अरेंज करते हैं, ठीक है, ये अरेंजमेंट कैसा डिफरेंट है भाई। यहाँ पर देखो कार्बन कार्बन नाइट्रोजन के बीच बीच में डबल बॉन्ड है और यहाँ पर भी है सेम। यहाँ पर देखो ए लगा हुआ है, यहाँ पर बी लगा हुआ है, यहाँ ए यहाँ बी सेम है, लेकिन ये ये बता रहा है कि जो नाइट्रोजन से जेड हमारा एटम जुड़ा हुआ है वो एक बार आपका right hand side left hand side और दूसरी बार किधर है राइट हैंड साइड। तो इनका ही अरेंजमेंट क्या कहलाता है आपका ज्यामितीय समावयवता कहलाता है, ठीक है। और ये <clears throat> जो मॉलिक्यूल इसको प्रदर्शित करते हैं वो क्या कहलाते हैं, ज्यामितीय समावयवी। क्या कहलाते हैं, आइसोमर कहलाते हैं, ठीक है। कह रहा है जब ज्यामिति जब समावयवियों में समान समूह द्विबंध के एक ओर होते हैं, जिस प्रकार चित्र एक में दिखाया गया है, ठीक है, दोनों समान समूह किधर होंगे, एक तरफ ए और दूसरा भी ए, ठीक, तो उसे समपक्ष समावयवी क्या कहते हैं उसको, सिस कहते हैं। क्या कहते हैं उसको, सिस, समपक्ष, सिस आइसोमर कहते हैं। और जब समान समूह द्विबंध के विपरीत दिशा में होते हैं, जैसे कि दूसरे चित्र में दिखाया गया, तो उसे हम क्या कहते हैं, विपक्ष समावयवी। क्या कहते हैं, विपक्ष। जैसे हम बात करें कि कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड और एक तरफ ए और इधर दूसरी तरफ ए हो जाए, तो ये क्या कहलाता है आपका विपक्ष या ट्रांस। इसे समपक्ष विपक्ष समावयवता भी कहते हैं। ये जो पूरा हमारा ज्योमेट्रिकल आइसोमरिज्म है इसको हम समपक्ष विपक्ष समावयवता के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। कह रहा उपर्युक्त समावयवियों को चतुष्फलकीय संरचनाओं के आधार पर अग्र प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, उसको प्रदर्शित कर सकते हैं। जैसे ये देखो यहाँ पर हमारा कार्बन नंबर वन है, ठीक, ये कार्बन हमारा दूसरा है। अब देखो इस वाले कार्बन नंबर एक से क्या लगा हुआ है आपका, ए लगा हुआ है, और इसी कार्बन से आपका क्या लगा हुआ है, दूसरा ए लगा हुआ है। तो इस कार्बन से दोनों जो ग्रुप्स और एटम लगे हुए हैं वो कैसे हैं, सेम है। कैसे हैं, सेम है। ये दूसरा वाला कार्बन है, इससे देखो क्या लगा हुआ है, डैश डैश करके लगा हुआ है, ये बी लगा हुआ है, ठीक है, बी। और इसी कार्बन से दूसरा जो डैश डैश करके लगा हुआ है ये भी क्या लगा हुआ है, बी। तो दोनों दोनों कार्बन से लगे हुए एटम्स कैसे हैं, सेम साइड सेम एटम है, ठीक है। मतलब कार्बन डबल बॉन्ड के एक तरफ आपको कैसे मिले, सेम। तो इसे हम कहेंगे समपक्ष समावयव। क्या कहेंगे, समपक्ष समावयव, या हम इसको कहते हैं सिस, ठीक। यहाँ देखो कार्बन, ये दूसरा कार्बन है आपका, ये कैसा है, फर्स्ट कार्बन। तो फर्स्ट कार्बन से आपका क्या लगा हुआ है, ए लगा हुआ है, सॉरी ए, और इसी फर्स्ट कार्बन से आपका बी लगा हुआ है, और दूसरे कार्बन से डॉट डॉट करके क्या लगा हुआ है, एक तरफ बी लगा हुआ है, और इससे डैश डैश करके क्या लगा हुआ है, एक तरफ ए लगा हुआ है। तो यहाँ पर देखो कार्बन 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 के डबल बॉन्ड के दोनों तरफ आपको क्या दिखाई दे रहा है, डिफरेंट एटम्स। क्या दिखाई दे रहे हैं, डिफरेंट एटम्स और ग्रुप। तो ये क्या कहलाता है हमारा, ट्रांस। क्या कहलाता है, ट्रांस, ठीक है। ये हम इसको कहते हैं विपक्ष समावयवी। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि समावयवी ज्यामितीय समावयवता का कारण, ठीक है, reason for geometrical isomerism. Geometrical isomerism के लिए क्या रीजन होना चाहिए, कि कंडीशंस होनी चाहिए, तो इसकी हम बात करते हैं। कह रहा है आधुनिक ऑर्बिटल सिद्धांत, ठीक है, मॉडर्न ऑर्बिटल थ्योरी के आधार पर भी ज्यामितीय समावयवता को स्पष्ट किया जा सकता है। द्विबंधित कार्बन परमाणु त्रिकोणीय हाइब्रिडीकरण, त्रिकोणीय हाइब्रिडीकरण यानी कि ट्राइगोनल हाइब्रिडाइजेशन प्रदर्शित करते हैं। जितने भी हमारे द्विबंधित कार्बन होते हैं, डबल बॉन्ड कार्बन कार्बन के बीच में होता है, वो क्या करते हैं, वो त्रिकोणीय यानी कि ट्राइगोनल हाइब्रिडाइजेशन को प्रदर्शित करते हैं, जिसमें क्या होता है, इसमें कार्बन के two S, two P X और टू पी वाई ऑर्बिटल मिश्रित होकर समान ऊर्जा वाले तीन S P two hybrid orbital बनाते हैं, ठीक है। तो कार्बन के बीच में कितने, कार्बन का परमाणु क्रमांक कितना होता है, सिक्स। तो बात करें वन एस टू और टू एस टू और टू पी, टू पी में कितने होते हैं, टू पी एक्स वन होता है, एक होता है हमारा टू पी वाई वन। तो ये आपका आ जाता है टू पी एक्स और टू पी वाई। ये तीनों क्या करते हैं, आपस में मिलके समान ऊर्जा के तीन एस पी थ्री ऑर्बिटल का निर्माण कर लेते हैं, जो एक ही तल में रहते हैं। कहाँ रहते हैं, एक ही तल में रहेंगे। कह रहा है इस प्रकार दोनों कार्बन परमाणुओं में से प्रत्येक कार्बन द्वारा बने हुए तीन सिग्मा, तो इसमें क्या होगा, तीन सिग्मा बन जाएंगे आपके। कितने सिग्मा बॉन्ड बन जाएंगे, तीन सिग्मा बॉन्ड जो है बन जाएंगे, ठीक है, कार्बन कार्बन के बीच में। और तीन सिग्मा बंध भी एक ही तल में रहते हैं। जो सिग्मा बॉन्ड बनते हैं वो किधर रहते हैं आपके, वो एक ही तल में रहते हैं, ठीक है। ये कार्बन, ये कार्बन, ये कार्बन दूसरे अन्य एटम से मिलकर बना रहा है सिग्मा बॉन्ड। अभी देखते हैं, कह रहा था two P Z orbital carbon carbon sigma बंध के लंबवत होता है। जो जेड होता है वो कैसा होता है, सिग्मा बॉन्ड के लंबवत होता है। ये दो प्रकार से अतिव्यापन करके पाई ऑर्बिटल का निर्माण करते हैं, यानी कि पाई ऑर्बिटल बनाते हैं। दो प्रकार के अतिव्यापनों के कारण दो समावयवी रूप बनते हैं, एक रूप समपक्ष तथा दूसरा रूप कैसा होता है, विपक्ष कहलाता है। अब यहाँ पर देखो ये आपको जो है स्ट्रक्चर दे रखा है, ठीक है। इसमें जो ऊपर बात कही है बिल्कुल सेम है। ये हमारा कार्बन फर्स्ट है, ये हमारा दूसरा कार्बन है। तो यहाँ पर देखो कार्बन कार्बन क्या कर रहा है, कार्बन कितने, एक कार्बन कितने बॉन्ड बना रहा है, तीन सिग्मा बॉन्ड बना रहा है। यहाँ इसका एक ये पी ऑर्बिटल इस वाले कार्बन के साथ मिलकर क्या कर रहा है, यहाँ पर भी एक सिग्मा बन जाएगा। और ये बी एटम के साथ एक सिग्मा बॉन्ड बना रहा है, एक ए एटम के साथ सिग्मा बॉन्ड बना रहा है। तो एक कार्बन कितने बॉन्ड बना रहा है, तीन सिग्मा। ऐसे ही इधर से एक सिग्मा बॉन्ड ये बना रहा है, एक ए के साथ बना रहा है, एक इधर बी के साथ बना रहा है, तो तीन सिग्मा बॉन्ड ये बना रहा है। अब देखो ये जो बचा हुआ है आपको ऊपर लोब दिखाई दे रहा है खाली, ये खाली है हमारा जेड ऑर्बिटल। क्या है, टू पी जेड ऑर्बिटल, ये खाली है। तो ये क्या करता है, पार्श्वीय अतिव्यापन कर जाता है, मतलब इनका ओवरलैप हो जाता है ऊपर से आपस में और इधर नीचे से आपस में हो जाता है। तो यहाँ पर क्या बन जाता है आपका, पाई बॉन्ड बन जाता है। क्या बन जाता है, एक पाई बॉन्ड बन जाता है, ठीक है। ऐसे ही या यहाँ पर देखो दोनों दोनों तरफ क्या है आपके डिफरेंट डिफरेंट एटम दिखाई दे रहे हैं। यहाँ बी है तो यहाँ ए है, यहाँ ए है तो यहाँ बी है। अब यहाँ पर देखो दूसरे केस में क्या है, यहाँ ए है और इधर भी ए है सेम साइड, ठीक है। यहाँ बी है तो इधर भी क्या है आपका बी है, और ये आपका जेड ऑर्बिटल है जो कि क्या करेगा, ओवरलैप कर जाएगा, ठीक है, side wise. Side wise overlap करने के बाद ये क्या बना लेगा, पाई बॉन्ड बना लेगा, और इनके बीच में एक सिग्मा बॉन्ड जो है यहाँ पर बन गया। तो एक सिग्मा, दो, तीन सिग्मा बॉन्ड बन जाएंगे आपके, और एक क्या बन जाएगा, पाई बॉन्ड बन जाएगा, ठीक है। ये हो गया आपका सिस और ट्रांस, यानी कि समपक्ष और विपक्ष रूप।
अब कह रहा है मैलिक अम्ल व फ्यूमेरिक अम्ल में ज्यामितीय समावयवता। मैलिक एसिड और फ्यूमेरिक एसिड में आपको ज्योमेट्रिकल आइसोमरिज्म देखो प्रदर्शित करनी किस तरह से ये शो करते हैं दोनों, ठीक है। तो हम बात करें geometrical isomerism in maleic acid and fumaric acid. तो कह रहा है मैलिक अम्ल व फ्यूमेरिक अम्ल का आणविक सूत्र कितना होता है, C four H four O four, C four और एच फोर आपका और ओ फोर सभी क्या हैं, चार चार हैं। कह रहे हैं यह निम्न दो विन्यासों में प्रस्तुत किया जा सकता है। इसको हम दो प्रकार से लिख सकते हैं, ठीक है। सूत्र नंबर एक को समपक्ष रूप तथा सूत्र नंबर दो को हम क्या कहते हैं, विपक्ष रूप कहते हैं। तो ये आपका स्ट्रक्चर नंबर वन दे रखा है, सूत्र नंबर वन, तो इसको हम क्या कहते हैं, समपक्ष कहते हैं, ठीक है। क्यों कहते हैं, देखो कार्बन कार्बन के बीच में आपको डबल बॉन्ड दिखाई दे रहा है और एक ही साइड कार्बन से जो बड़े बड़े ग्रुप लगे हुए हैं वो सेम साइड है, C double O H C double O H, ठीक है। तो जब सेम साइड होते हैं ग्रुप उसको हम कहते हैं सिस, क्या कहते हैं, सिस या समपक्ष, क्या कहते हैं, समपक्ष, ठीक है। इसमें देखो कार्बन कार्बन के बीच में आपको डबल बॉन्ड दिखाई दे रहा है, बड़े जो ग्रुप लगे हुए हैं वो एक सी डबल ओ एच यहाँ पर लगा हुआ है और दूसरा किधर है, अपोजिट साइड में, सॉरी ये यहाँ नहीं होगा, ये आपका यहाँ आ जाएगा, ठीक है, सी डबल ओ एच ये इधर लगा हुआ है, एक इधर, तो ये दोनों कैसे विपक्ष में लगे हुए हैं, तो इसको हम कहते हैं ट्रांस, क्या कहते हैं, ट्रांस या विपक्ष, विपक्ष समावयवी, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका fumaric acid. Molecular formula same है लेकिन क्या अरेंजमेंट इनका थोड़ा डिफरेंट है, ठीक है। मॉलिक्यूलर फार्मूला आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, कैसा है, सेम है, और स्ट्रक्चरल फार्मूला भी कैसा है आपका, सेम है, ठीक है। कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड है और दोनों साइड पे आपको एटम्स और ग्रुप नजर आ रहे हैं, लेकिन एक में क्या अंतर है, एक में आपका जो बड़ा ग्रुप है सी डब्ल्यू एच वो क्या दोनों एक ही तरफ है, दूसरे में क्या दोनों अलग अलग हैं, डिफरेंट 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 पोजीशन पे हैं। तो बस यही इनका अरेंजमेंट ही क्या कहलाता है आपका, ज्यामिति कहलाता है, ठीक है, यानी कि समा ज्यामितीय समावयवता कहलाता है ये पूरा इनका अरेंजमेंट। तो यही जीआई में क्या होता है, मतलब फंक्शनल हमारा मॉलिक्यूलर फार्मूला कैसा होता है, सेम होता है, ठीक है, और हमारा जो स्ट्रक्चरल फार्मूला होता है वो भी कैसा होता है, सेम, लेकिन अरेंजमेंट कैसा होता है वो डिफरेंट हो जाता है आपका अरेंजमेंट कैसा होगा, डिफरेंट। तो यही दिखाता है हमारा ज्योमेट्रिकल आइसोमर, ठीक। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो कह रहा है इनको, यानी कि इसको समचतुष्फलकीय संरचनाओं द्वारा निम्न प्रकार से प्रदर्शित किया जाता है, किया जा सकता है। गुण, दोनों अम्लों के रासायनिक गुण कैसे होते हैं, समान, लेकिन भौतिक गुण जैसे गलनांक हो गया, घनत्व, विलेयता, अपवर्तनांक, ये सब कैसे होते हैं, भिन्न भिन्न होते हैं। रासायनिक गुण कैसे होंगे, समान, लेकिन भौतिक गुण गलनांक हो गया, घनत्व हो गया, विलेयता हो गया, अपवर्तनांक हो गया, ये सभी कैसे होंगे, दोनों के डिफरेंट डिफरेंट होंगे। तो यहाँ पर देखो इनको चतुष्फलकी संरचना के फॉर्म में प्रदर्शित किया गया कार्बन, दूसरा कार्बन, तो एक कार्बन से लगा हुआ एक सी डबल ओ एच, दूसरे कार्बन से लगा हुआ दूसरा सी डबल ओ एच, ठीक है, ऐसे ही ऊपर। यहाँ देखो इस वाले कार्बन से डैश डैश करके जो दिखाई दे रहा है एक हाइड्रोजन, यहाँ डॉट डॉट करके दिखाई दे रहा है ये दूसरा हाइड्रोजन। तो ये देखो O O H C double O C double O H कैसे एक तरफ है, तो ये कैसा हो जाएगा आपका सिस, कैसा हो जाएगा सिस या समपक्ष मैलिक एसिड। यहाँ बात करें एक कार्बन, यहाँ आपका दूसरा कार्बन, तो इस कार्बन से देखो क्या लगा हुआ है आपका सी डबल ओ एच, तो इस वाले कार्बन से क्या लगा हुआ है एक हाइड्रोजन, इस वाले कार्बन से डैश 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 करके क्या लगा हुआ है एक हाइड्रोजन, और दूसरा डैश डैश करके क्या लगा हुआ है एक सी डबल ओ एच। तो यहाँ पर देखो सी डबल ओ एच का आपका विपक्ष साइड में दिखाई दे रहा है, तो इसको हम कहते हैं ट्रांस, क्या कहेंगे ट्रांस, या इसको कहते हैं विपक्ष, क्या कहते हैं विपक्ष समावयवता, ठीक है। तो ये हो गया आपका। कह रहा है ज्यामितीय ज्यामितीय समावयवियों के अणु के विन्यास का निर्धारण हम किस प्रकार से करेंगे, ठीक है, determination of configuration of geometrical isomers. तो नंबर एक, सबसे पहले अगर हम बात करें तो क्या है साइक्लाइजेशन, यानी कि चक्रीकरण से। तो ठीक है, चक्रीकरण के द्वारा कह रहा है मैलिक अम्ल गर्म करने पर एनहाइड्राइड देता है। अब मैलिक अम्ल को अगर आप गर्म करोगे तो क्या करेगा वो एनहाइड्राइड देगा, ठीक है, वहाँ से वाटर वाटर का मॉलिक्यूल निकल जाएगा। कह रहे जब फ्यूमेरिक अम्ल, जबकि फ्यूमेरिक अम्ल नहीं देता, लेकिन फ्यूमेरिक एसिड को गर्म करने पर ये एनहाइड्राइड नहीं देता है, ठीक है। यह तभी संभव है जब मैलिक अम्ल में कार्बोक्सिलिक समूह पास पास हों, अर्थात द्विबंध के एक ही ओर हो, तथा फ्यूमेरिक अम्ल में कार्बोक्सिलिक समूह एक दूसरे से दूर दूर होते हैं, अर्थात एक द्विबंध की ओर तथा दूसरा द्विबंध की दूसरी ओर होता है। तो कहने का तात्पर्य ये है कि यहाँ पर जो चक्रीकरण होता है इसमें क्या होता है, मैलिक एसिड को अगर आप गर्म करोगे तो वो गर्म करने पे क्या देता है एनहाइड्राइड देता है। तो एनहाइड्राइड देने का कारण क्या है, एनहाइड्राइड देने का कारण ये है कि इसमें जो सी डब्ल्यू एच ग्रुप होता है वो कैसा होता है, पास पास होता है, किधर होता है, पास पास होता है, ठीक है। लेकिन जबकि फ्यूमेरिक एसिड की बात करें तो वो गर्म करने पर एनहाइड्राइड नहीं देता है, क्योंकि फ्यूमेरिक एसिड में जो सी डब्ल्यू एच ग्रुप होता है वो आपका कैसा होता है, दूर दूर होता है, ठीक है। तो ये आपको क्या करना है, थोड़ा सा ध्यान रखना है। अब देखो ये पे बात करें हम मैलिक एसिड की, ये तो मैलिक एसिड में ये दोनों सी डब्ल्यू एच ग्रुप आपके पास पास हैं, तो यहाँ से क्या होगा एच टू ओ जो है बाहर निकल जाएगा गर्म करने पर, ठीक है, भाप बन के एच टू ओ बाहर निकल जाएगा आपका। अब बचा क्या यहाँ पे सी ओ और सी डबल ओ, तो ये वाला ऑक्सीजन क्या होगा इधर इस तरह से बीच में आ जाएगा, एनहाइड्राइड बन जाएगा इसका, ठीक है। तो मैलिक मैलिक एनहाइड्राइड बन जाएगा। यहाँ पर अगर हम बात करें, ये डबल बॉन्ड लगा हुआ है आपका, यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ देखो C double H C double H कैसे हैं, दूर दूर हैं, तो ये क्या करता है, ये मैलिक एनहाइड्राइड को और सॉरी फ्यूमेरिक एनहाइड्राइड को नहीं देता है, ठीक है, फ्यूमेरिक एसिड।
दूसरा कह रहा है ऑक्सीकरण यानी कि ऑक्सीडेशन, ठीक है। ऑक्सीडेशन द्वारा कह रहा है, कह रहा है क्षारीय पोटेशियम परमैंगनेट यानी कि K M N O four, K M N O four द्वारा ऑक्सीकरण से मैलिक अम्ल, मेसोटार्ट्रिक अम्ल, फ्यूमेरिक अम्ल, रेसिमिक अम्ल देता है। भाई के एम एन ओ फोर की प्रेजेंट में जब हम ऑक्सीडेशन करते हैं तो मैलिक अम्ल क्या देता है, मेसोटार्ट्रिक अम्ल देता है। क्या देता है, मेसोटार्ट्रिक अम्ल। जबकि फ्यूमेरिक एसिड क्या देता है, रेसिमिक अम्ल देता है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम मैलिक एसिड की बात करेंगे, हमें क्या देगा, मेसोटार्ट्रिक अम्ल। तो मैलिक एसिड दे लो, ठीक है। इसको हमने किसके साथ में गर्म करना है, K M N O four, K M N O four की उपस्थिति में क्या करना है, इसका ऑक्सीडेशन करना है, ठीक है। ऑक्सीडेशन करने का मतलब होता है कि वहाँ पर ऑक्सीजन आके जुड़ जाता है, ऑक्सीजन आके जुड़ जाता है, के एम एन ओ फोर से ऑक्सीजन मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो क्या होगा, ये बॉन्ड टूटेगा आपका, ठीक है। तो ये बॉन्ड टूटेगा तो एक ओ एच आपका यहाँ पर आ जाएगा और यहाँ पर एक ओ एच आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका ये बन जाएगा कुछ इस तरह से मेसोटार्ट्रिक एसिड। ये कहाँ से आएगा, ये जल, ठीक है, दो ओ एच यहाँ से मिल जाएंगे। एक बार जल टूटेगा तो H प्लस और ओ एच माइनस बनाएगा और ये मिलके क्या बना लेगा, ये भी आपका ओ एच प्लस बना लेगा, ठीक है। एक बार प्लस और एक बार माइनस, तो ये दोनों आके कहाँ लग जाएंगे, एक एक कार्बन पे आके लग जाएंगे और क्या बन जाएगा आपका मेसोटार्ट्रिक एसिड का निर्माण हो जाएगा। यहाँ पर अब दूसरे स्ट्रक्चर में अगर हम फ्यूमेरिक एसिड की बात करें तो फ्यूमेरिक एसिड में क्या होता है, फ्यूमेरिक एसिड में जो सी डबल एच होता है वो दोनों कैसे होता है, डिफरेंट साइड होता है, ठीक है, एक दूसरे से दूर दूर होता है। लेकिन जब इसका हम ऑक्सीडेशन करते हैं, क्या करते हैं, इसका ऑक्सीडेशन करते हैं, ठीक है, तो होता क्या है, इसका ऑक्सीडेशन करने पर आपको क्या मिलता है, रेसिमिक मिक्सचर मिलता है, यानी कि एक आपको प्लस का मिलेगा यानी कि डी फॉर्म और दूसरा आपको क्या मिलेगा माइनस यानी कि एल फॉर्म मिलेगी, ठीक है। तो ये दोनों, इन दोनों का मेल ही क्या कहलाता है, रेसिमिक मिक्सचर कहलाता है, मेल, ठीक। तो यहाँ पर देखो ये क्या बन जाएगा आपका, एक ओ एच और दूसरा ओ एच और ये C double O H, C double H दोनों डिफरेंट साइड में, तो ये प्लस का क्या बन जाएगा आपका टार्ट्रिक एसिड, क्या बन जाएगा पॉजिटिवली टार्ट्रिक एसिड, यानी कि ये किधर से किधर घूम रहा है, डेक्स्ट्रो रोटेटरी है या लेवो रोटेटरी, तो ये कैसा हो जाएगा आपका डेक्स्ट्रो रोटेटरी, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा आपका कुछ इस तरह से डेक्स्ट्रो रोटेटरी। इसकी अगर हम बात करें तो ये किधर घूमेगा, ये आपका कुछ इस तरह से घूमेगा, ठीक है, इसको कहते हैं लीवो रोटेटरी, तो ये माइनस का आ जाएगा, ठीक है, माइनस टार्ट्रिक एसिड। ये मतलब जो हमारा प्लेन पोलराइज लाइट होती है उसको क्या करता है, लेफ्ट हैंड साइड में इसको रोटेट करवा देता है, ठीक है। तो ये क्या कहलाता है, माइनस का या एल। ये क्या करता है, प्लेन पोलराइज लाइट को थोड़ा इधर दक्षिण की ओर, ठीक है, यानी कि हमारे सीधी हाथ घड़ी की दिशा में। ये एंटी क्लॉकवाइज, ये क्या करता है, इधर को थोड़ा एंटी क्लॉकवाइज मतलब उल्टी घड़ी की दिशा में घुमा देता है प्लेन पोलराइज लाइट को। तो इन दोनों का मिश्रण ही क्या कहलाता है आपका, रेसमिक मिश्रण कहलाता है, ठीक है। अब कह रहा है विपक्ष समावयवी, जो हमारे ट्रांस आइसोमर होते हैं उसमें संगत समपक्ष समावयवी यानी कि सिस आइसोमर से अधिक स्थायी होते हैं। जो हमारे विपक्ष होते हैं वो कैसे होते हैं, संगत से अधिक स्थायी, यानी कि जो सिस होते हैं वो हमारे लेस स्टेबल होते हैं, किससे, ट्रांस से, ये स्टेबिलिटी हो जाएगी। जो सिस होते हैं वो ट्रांस से कम स्टेबल होते हैं। कह रहे हैं निम्न उदाहरण द्वारा इनको समझा जा सकता है। मैलिक अम्ल समपक्ष समावयवी है, फ्यूमेरिक एसिड विपक्ष समावयवी, जैसे कि नीचे चित्र में दिखाया गया है। यहाँ पर देखो बात करें हम समपक्ष मैलिक, समपक्ष मैलिक एसिड की, तो ये क्या है आपका सिस आइसोमर, और फ्यूमेरिक एसिड की बात करें तो ये कैसा है आपका ट्रांस आइसोमर है, ठीक है। तो सिस आइसोमर और ट्रांस आइसोमर, ठीक है। तो हमारा जो ट्रांस होता है, ट्रांस आइसोमर होता है वो सिस से अधिक स्थायी होता है, यानी कि ये कैसा होगा आपका मोर स्टेबल, ठीक है, कैसा होगा मोर स्टेबल, ये स्टेबिलिटी का आपके यहाँ पर ऑर्डर हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है मैलिक अम्ल, कह रहा है मैलिक अम्ल समपक्ष समावयवी है, कैसा सिस आइसोमर है। इनमें दोनों बड़े बड़े ग्रुप कैसे होते हैं, सी डब्ल्यू एच द्विबंध के एक तरफ होते हैं, अर्थात नज़दीक होते हैं, ठीक है, मैलिक एसिड में। इस कारण इनमें आपस में टकराव यानी कि इंटरेक्शन की संभावना जो है अधिक हो जाती है। जब सी डब्ल्यू एच ग्रुप आपका एक साइड होगा तो इनमें जो है टकर टकराव की संभावना कैसी हो जाएगी, अधिक हो जाएगी, यानी कि ये आपस में मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो ये आपस में क्या कर सकते हैं, टकरा सकते हैं, ठीक है, इनकी संभावना अधिक बढ़ जाती है। जबकि फ्यूमेरिक एसिड में विपक्ष समावयवी है, इसमें क्या होता है आपका सी डब्ल्यू एच कहाँ होता है, सी डब्ल्यू एच आपका होता है विपरीत साइड में, ठीक है, इस तरह से, ठीक है, ट्रांस, जिसमें दोनों बड़े बड़े सी डब्ल्यू एच समूह एक दूसरे से दूर दूर होते हैं। फ्यूमेरिक अम्ल में सी डब्ल्यू एच समूह का एक दूसरे से टकराव आसानी से संभव नहीं होता, इसमें एक दूसरे से टकराव इनका आसानी से संभव नहीं होता है, ठीक है। इस प्रकार विपक्ष समावयवी संगत संगत समावयवी से अधिक स्थायी होता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो ट्रांस होता है हमारा कैसा होता है, ट्रांस is more stable, कैसा होता है, मोर स्टेबल, ठीक है, more stable than cis isomer. तो हम कह सकते हैं कि जो हमारा ट्रांस आइसोमर होता है वो सिस आइसोमर की अपेक्षा में अधिक स्थायी होता है। क्यों होता है? क्योंकि जो सिस आइसोमर होता है उसमें जो सी डबल एच बड़े बड़े ग्रुप लगे होते हैं वो कैसे होते हैं, सेम साइड। लेकिन फ्यूमेरिक एसिड की अगर हम बात करें तो ये कैसा होता है, ट्रांस होता है। इसमें जो सी डबल एच ग्रुप लगे होते हैं वो कैसे होते हैं, दोनों डिफरेंट साइड होते हैं, ठीक है। I hope कि आपको समझ में आया होगा। आज हमने पढ़ा था जी आई, जी आई यानी कि ज्योमेट्रिकल, जियोमेट्रिकल आइसोमरिज्म, आइसोमरिज्म। अगर आप इस, इसका पीडीएफ फॉर्म अगर आपको चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, ठीक है, जहाँ से आप क्या कर सकते हैं, इसको पेज को डाउनलोड कर सकते हैं और जो है अपनी पढ़ाई अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। और बने रहिए हमारे साथ अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए। इसके बाद हम एक और अच्छा सा क्वेश्चन लेके आएंगे, ठीक है, जिसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही पास में लगे बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे कि आपको सभी प्रकार के नोटिस नोटिफिकेशन मिलते रहें और आपको जो है तैयारी अच्छे से आपकी चलती रहे, ठीक। चलिए बने रहिए हमारे साथ और अपनी तैयारी जो है करते रहिए, ठीक है। Thank you.